हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, आप रेल की मदद से आप अपने घर के सामान को या बाइक को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या फिर कहे एक स्थान से दूसरे स्थान पर आप भेजना चाहते हैं तो आपको जो है पार्सल ऑफिस से फॉरवर्डिंग नोट मिला होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस फॉर्म को आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं भेजने वाला नाम एंड एड्रेस। भेजने वाले को जो है यहाँ अपना नाम यहाँ लिख देना है, फिर भेजने वाले को अपना एड्रेस यहाँ लिख देना है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पाने वाला नाम एंड एड्रेस। तो यहाँ जो है पाने वाले का नाम यहाँ लिख दीजिए और यहाँ जो है पाने वाले का यहाँ एड्रेस यहाँ लिख दीजिए। इसके बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं स्टेशन टू। आप जिस स्टेशन से जिस स्टेशन तक भेज रहे हैं उन स्टेशन का यहाँ नेम यहाँ लिख दीजिए। जैसे कि मैं लखनऊ जंक्शन से छत्रपति शिवाजी टर्मिनस तक इस सामान को भेजना चाहता हूँ। इसके बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नंबर ऑफ़ आर्टिकल्स। यदि आप घर का सामान भेज रहे हैं जो कि दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, जितने भी नंबर ऑफ़ आर्टिकल्स हैं वो यहाँ आपको लिख देना होगा। अब मान लीजिए आप केवल एक बाइक ही भेज रहे हैं तो यहाँ आप एक लिख दीजिए। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिस्क्रिप्शन एंड प्राइवेट मार्क्स। यदि आप घर का सामान भेज रहे हैं तो यहाँ आपको हाउस होल्ड गुड्स और आप जो सामान भेज रहे हैं उसकी जानकारी साथ में आपको यहाँ लिखनी होगी। जैसे बेड भेज रहे हैं, क्या आप वुड कुछ वुड का कुछ भेज रहे हैं, जो भी आप भेज रहे हैं घर का सामान उसकी जानकारी यहाँ आपको लिखनी होगी। और मान लीजिए ज़्यादातर लोग बाइक भेजते हैं तो यहाँ जो है बाइक का आप नेम लिखकर फिर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना होगा, फिर इंजन नंबर लिखना होगा, फिर चेसिस नंबर लिखना होगा। इसके बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं सैंडर वेट। आप जो सामान भेज रहे हैं उस सामान का लमसम वेट यहाँ आपको लिखना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे वैल्यू, तो आप जो सामान भेज रहे हैं उसकी करंट वैल्यू कितनी है वो यहाँ आपको लिख देनी होगी। जैसे कि मैं मोटरसाइकिल भेज रहा हूँ उसकी करंट वैल्यू आज के टाइम में पच्चीस हज़ार है तो मैंने पच्चीस हज़ार लिखा है। फिर आप नीचे आएंगे, जो सेंडर है उसको अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। जिस दिन इस फॉर्म को वो सबमिट करेगा उस दिन की डेट यहाँ लिख देना है। फिर यहाँ सेंडर को अपना एड्रेस यहाँ लिख देना है, सेंडर को अपना मोबाइल नंबर लिख देना है और सेंडर को अपना आधार नंबर यहाँ लिख देना होगा। इसके बाद मैं आपको एक और बात बता दूं, यदि आप मोटरसाइकिल भेज रहे हैं तो आपके मोटरसाइकिल को पार्सल करते टाइम उसका पेट्रोल टैंक खाली होना चाहिए। इस फॉर्म में आपको डिक्लेरेशन भी देना होगा, जो कि यहाँ आपको लिखना होगा पेट्रोल टैंक एम्प्टी। तो जान लिया है दोस्तों कि इस फॉर्म को आपको कैसे भरना है वो आपने अब जान लिया है। तो आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आए पसंद तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना इस वीडियो को, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।